दोस्तों, अब साउथ सिनेमा का राज बॉलीवुड के ऊपर से उतरने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जहाँ साउथ सिनेमा अपनी फिल्मों की अच्छी सक्सेस के जरिए बॉलीवुड को घसीट रहा है और बॉलीवुड इससे बचने के लिए बड़े से बड़े एक्टर के साथ और बड़े ही हाई बजट की फिल्में बना रहा है, ब्लॉकबस्टर फिल्मों के पार्ट दो तक लेकर आ रहा है। इसके बावजूद भी बॉलीवुड की फिल्में साउथ सिनेमा के मुकाबले कलेक्शन नहीं कर पाती हैं। लेकिन एक बार फिर बॉलीवुड ने साउथ सिनेमा को बुरी लात मारी। बताऊं कैसे? पठान जिंदाबाद। दोस्तों, साउथ सिनेमा की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक बाहुबली टू, जो RRR से पहले दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी, आपने नोटिस नहीं किया होगा, पठान ने इंडिया में बाहुबली टू को बुरी तरह पछाड़ा है। दोस्तों, बाहुबली टू ने जो इंडिया में बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था वो था 510 करोड़। अगर पठान के इंडिया के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो पठान ने बाहुबली से 100 करोड़ से ऊपर की ज़्यादा कमाई की है। पठान का इंडिया का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 611 है, यानी 611 करोड़ है। दिखा दिया ना बॉलीवुड ने साउथ को उसका असली चेहरा। पठान ने एक बार फिर साबित कर दिया है बॉलीवुड ही नंबर वन है। दोस्तों, अभी कंपटीशन यहाँ रुकने वाला नहीं है। सलमान खान के किसी का भाई किसी के जान भले ही कुछ नहीं कर पाई हो, लेकिन पठान की डंकी और जवान RRR का रिकॉर्ड घुटनों पर रखकर तोड़ेंगी। अगर ये काम डंकी और जवान ना भी कर पाए तो तारा सिंह का तहलका RRR के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को अपने पैरों तले कुचल देगा। ट्रिपल आर का इंडिया का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है 902 करोड़ और गदर टू ओनली इंडिया में बता रहा हूँ, वर्ल्ड वाइड नहीं बता रहा हूँ, यहाँ सिर्फ इंडिया नेट बता रहा हूँ। गदर टू इंडिया में एक हज़ार करोड़ से ऊपर कमाएगी, क्योंकि फिल्म का जिक्र जिस तरीके से सोशल मीडिया पर तहलका मचा रहा है उसी तरीके से बॉक्स ऑफिस पर भी यह जलवा कायम रहने वाला है। बाहुबली टू को तो धो दिया इंडिया में पठान ने, लेकिन ट्रिपल आर को डंकी और जवान धूल न चटा पाई तो पाजी की गदर टू तो ट्रिपल आर को पक्की धोबी पछाड़ देगी, क्योंकि पिछले बीस बाईस सालों से लोग इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और इस फिल्म के पहले पार्ट ने भी अच्छी ऑडियंस खींची थी। लोग एक बार फिर सनी देओल और अमीषा पटेल की जोड़ी को बड़े पर्दे पर देखना चाहते हैं, तभी तो इस फिल्म के दूसरे पार्ट का भी ऑडियंस बेसब्री से इंतजार कर रही है। तो दोस्तों, एक बार फिर बॉलीवुड साउथ सिनेमा के ऊपर हावी हो गया है। आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।